दोस्तों, जैसे जैसे हमारी लाइफस्टाइल बिगड़ने लगी है, हमारे शरीर में वो बीमारियां जो किसी समय पर चालीस या पैंतालीस या पचास साल की एज के बाद आती थी, वही बीमारियां आज तीस या बत्तीस साल की एज के बाद ही आने लगी हैं। और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हम कहीं ना कहीं चकाचौंध भरी ज़िंदगी जीने के चक्कर में अपने शरीर की अंदरूनी जो ताकत है उस पर ध्यान ही नहीं देते। और अगर हम अंदरूनी ताकत की बात करते हैं तो सबसे पहली जो बात आती है वो आती है हड्डियों की। दोस्तों, हड्डी हमारे शरीर की एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर पूरा का पूरा शरीर खड़ा है। अगर हम कंकाल की बात करें तो पूरा कंकाल हड्डियों से बना है और इसी हड्डियों के ऊपर ही हमारे शरीर की मांसपेशियां, हमारे शरीर के जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, हमारे शरीर की जो स्किन है और जो भी शरीर के दूसरे अंग हैं, वो सब कुछ इन्हीं हड्डियों से बने हुए कंकाल पर टिके हुए हैं। और इसी कंकाल पर या इसी हड्डियों पर हम ध्यान नहीं देते हैं, जिसकी वजह से तीस बत्तीस साल के होते होते विशेषकर महिलाओं में हड्डियों में होने वाली कई सारी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। वो दर्द जो आपकी दादी को, आपकी नानी को, आपकी मम्मी को पैंतालीस या पचास साल के बाद होता था, वो जोड़ों का दर्द आज आपको अट्ठाईस साल से लेकर के पैंतीस साल की एज में होने लगा है। आपकी माँ, आपकी दादी, आपकी नानी बहुत काम करने के बाद में भी नहीं थकती थी, लेकिन आप थोड़ा सा काम करते हैं और थक जाते हैं। इसका मतलब कि आप कहीं ना कहीं अपनी लाइफस्टाइल को नज़रअंदाज कर रहे हैं, आप अपनी डाइट को बहुत अच्छे से प्लान नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा कुछ ऐसे घरेलू टिप्स के बारे में जो आयुर्वेदिक हैं और जिनको अपना करके आप अपनी हड्डियों की हेल्थ को बेहतर बना सकते हैं। और साथ के साथ एक ऐसे प्लांट बेस्ड सप्लीमेंट के बारे में बात करूंगा जिसे आपको ज़रूर अपनाना चाहिए, जिसे मैं अपने पेशेंट्स को देता हूं और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। मतलब दो चार केस तो मेरे ऐसे हैं इस सप्लीमेंट के साथ में कि जब मैंने उन्हें तीन महीने के लिए इसे इस्तेमाल कराया तो वो लोग जो अपने बिस्तर से उठ भी नहीं पाते थे, अपने जोड़ों के दर्द की वजह से, अपने हड्डियों की समस्या की वजह से, वो तीन महीने में दौड़ने लगे हैं। और ये सब कुछ मैंने जब देखा तो मुझे लगा कि मुझे आप लोगों के साथ में भी ये जानकारी साझा करनी चाहिए ताकि आप लोग भी अपने शरीर को स्फूर्तिवान बना सकें, एनर्जेटिक बना सकें और अपने आप को फिट एंड फाइन महसूस कर सकें। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आप कोई भी टिप मिस किए बगैर इसे बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकें। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं skin care, hair care, health care, personality development और हीलिंग से जुड़े टॉपिक्स के बारे में। इस चैनल पर अपलोड होने वाले वीडियोस को आपका बहुत सारा प्यार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
दोस्तों, हड्डियों की अगर हम बात करें तो यही एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर हमारा पूरा का पूरा शरीर टिका है। हड्डी की अगर हम बनावट की बात करें तो डेफिनेटली सबसे पहली जो चीज़ हमारे सामने आती है वो आती है कैल्शियम, मैग्नीशियम एंड फास्फोरस। इन तीनों चीज़ों की कमी अगर हमारे शरीर में होने लगती है तो हमारा जो शरीर है वो धीरे-धीरे कमज़ोर होने लगता है और हमारी जो हड्डियां हैं वो टूटने लगती हैं। और बहुत बार इन्हीं हड्डियों के जल्दी टूटने की वजह से हमें osteoporosis, osteoarthritis, arthritis and rheumatoid arthritis, यहाँ तक कि बहुत बार तो हम बेड पर भी आ जाते हैं। इस तरह की समस्याएं ना करें हमें परेशान, इसके लिए हमें अपने शरीर में इन जो इम्पॉर्टेंट जो एलिमेंट्स हैं इनकी मात्रा को कम होने से रोकना पड़ेगा। इसके लिए क्या किया जाए तो पहली जो आयुर्वेदिक टिप आती है वो आती है गुड़ और चने का इस्तेमाल। गुड़ और चने का इस्तेमाल हम आयुर्वेद में बहुत बार सुनते हैं, जो हमारे शरीर को मेटाबोलाइज करता है और हमारे शरीर के अंदर जो भी कमी होती है हड्डियों को बेहतर बनाने के लिए उन्हें पूरा करता है। लेकिन क्या आपको पता है कि सिंपल गुड़ और चना खा लेने से काम नहीं चलता है। आपको हमेशा इन दोनों को साथ में कूट करके इसके लड्डू बनाने चाहिए एंड ये लड्डू आपको रोजाना एक जरूर खाना चाहिए दूध के साथ में, तो ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। नंबर दो जो टिप आयुर्वेद के अंदर इस्तेमाल की जाती है वो होती है दाना मेथी का प्रयोग। दाना मेथी जो है वो आपके शरीर के अंदर आपके शरीर के जो एलिमेंट्स हैं जिनको आप खाने के माध्यम से डालते हैं उनको एब्जॉर्ब करने में आपकी मदद करती है। तो ये जो दो चीजें मैंने आपको बताई ये बहुत ज्यादा जरूरी हैं आपकी हड्डियों को बेहतर बनाने के लिए। तो दाना मेथी को भिगो दें रात को और सुबह उसे पानी के साथ चबा करके लें और ये आपको जॉइंट पेन्स में आपकी हड्डियों को मजबूत करने में आपकी बहुत ज्यादा मदद करेगा। अब बात करते हैं एक उस सप्लीमेंट के बारे में जिस सप्लीमेंट के बारे में मैंने आपसे वीडियो की शुरुआत में बात की और जिसे मैं अपने कई पेशेंट्स को दे चुका हूं और मुझे दो से तीन महीने में ही उनकी हड्डियों से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स थी उसमें बहुत ही ज्यादा बेनिफिट्स दिखे हैं। दोस्तों, जब भी मैं प्लांट बेस्ड चीज़ों की बात करता हूं तो मुझे पूरे हिंदुस्तान में सिर्फ एक ही ब्रांड देखने को मिलता है जो ईमानदारी के साथ आयुर्वेद में छपे हुए नुस्खों को plant based information science and technology के साथ में आपको देता है, जिसका नाम है OZiva. OZiva का HerBones ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपकी हड्डियों को, विशेषकर जो महिलाएं हैं उनकी हड्डियों को बेहतर बनाने में आपकी मदद करता है। इसके अंदर magnesium, calcium, vitamin D three और साथ के साथ में फास्फोरस, इसी तरह के बहुत सारे एलिमेंट्स जो कि हमारी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, इन सब का एक समुचित समावेश है और ये एक बैलेंस्ड प्रपोर्शन हमें मदद करता है हमारी हड्डियों को और भी ज्यादा मजबूत करके रेगुलेट करने में। अगर मैं मेरे ओवरऑल एक्सपीरियंस की बात करूं तो अगर मैंने सौ पेशेंट्स अगर मेरे देखे होंगे अगर हड्डियों से रिलेटेड, जिनकी हड्डियां कमजोर हैं, जिनके शरीर में विटामिन डी की कमी है, जिनके शरीर में विटामिन के साथ साथ कैल्शियम की कमी है या मैग्नीशियम की कमी है, तो सौ में से लगभग नब्बे से बानवे प्रतिशत लोगों को ओजीवा के इस हर्बोन से बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। देखिए, आठ प्रतिशत लोग ऐसे हो सकते हैं या दस प्रतिशत लोग ऐसे हो सकते हैं जिनके शरीर में रूमेटॉइड Arthritis या ऑस्टियोपोरोसिस होने के पीछे बहुत सारे और भी रीज़न हो, जैसे जेनेटिक रीज़न हो सकता है या उनका लाइफस्टाइल एक रीज़न हो सकता है। तो जब तक हम उस रीज़न पर काम नहीं करेंगे तब तक सिर्फ हर्बोन्स के भरोसे हम नहीं बैठ सकते, राइट। हर्बोन एक सप्लीमेंट है जो आपको मदद करता है आपकी हड्डियों को बेहतर बनाने में, आपके हड्डियों के बीच में जो कार्टिलेज होता है उसे बेहतर बनाने में, ना कि ये आपके किसी भी रीजन की वजह से अगर आपको प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व कर देगा। क्योंकि कहीं ना कहीं पर जेनेटिक रीजन, कहीं ना कहीं पर जो ब्लड के रीजन हैं वो भी जिम्मेदार होंगे। तो अगर ऐसा है तो डेफिनेटली आपको अपने लाइफस्टाइल पर भी काम करना है और साथ के साथ अगर आप हर्बोन्स लेते हैं ओजीवा प्लांट बेस्ड, तो आपको बहुत ज्यादा मदद मिलती है आपकी हड्डियों को बेहतर बनाने में। एक और चीज जो मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगा ओजीवा हर्बोन्स के बारे में, वो ये कि अगर आप इसे रेगुलरली तीन महीने लेते हैं तो आप अपनी हड्डियों का अगर टेस्ट भी करवाते हैं, बोन डेंसिटी टेस्ट जिसको कहा जाता है, उसमें आपको बहुत ही अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलते हैं। क्योंकि मैंने पर्सनली अपने कई पेशेंट्स को देखा और अपने कई पेशेंट्स का जब बोन डेंसिटी टेस्ट कराया तो हमने जब देना शुरू किया था और जब उनको तीन महीने बाद उनको चेक किया तो बहुत डिफरेंस मिला है। इस हर्बोन को आपको रोजाना एक गोली सुबह, एक गोली शाम को लेनी है और आपको खाना खाने के बाद लेनी है, ये चीज़ याद रखिएगा। और कोशिश करें कि अपने डाइट के अंदर आप कैल्शियम का इंटेक बढ़ाएं, उसके लिए आप दूध ले सकते हैं, आप पनीर ले सकते हैं, आप टोफू ले सकते हैं और साथ के साथ में थोड़ा सा व्यायाम करें। एक्सरसाइज करने से आपकी जो बोन्स होती हैं वो मेटाबोलाइज होती हैं और साथ के साथ में आपके बोन्स के बीच में जो कार्टिलेज होता है वो स्ट्रांग बनता है। और जैसे जैसे आपके बोन्स के अंदर का कार्टिलेज स्ट्रांग होगा, आपका जो दर्द है, आपकी जो हड्डियों के बीच में जो टक टक की आवाज आती है, जो आपकी हड्डियां जो जल्दी से थोड़ा सा झटका लगता है, जर्क लगता है, टूट जाती हैं, आपको जोड़ों का दर्द देती हैं, इन सारी समस्याओं में आपको राहत मिलती है। इस प्रोडक्ट को कैसे परचेज करना है इसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जहां से जाकर के आप इसे बहुत आसानी से परचेज कर सकते हैं। लेकिन ये चीज़ हमेशा याद रखें कि आप हर्बोन्स के साथ साथ अपनी लाइफस्टाइल पर भी काम करें, क्योंकि मैं देखता हूं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जैसे ही मैं कोई मेडिसिन आपको सजेस्ट करता हूं या कोई मेडिसिन मैं आपको प्रिस्क्राइब करता हूं या कोई मैं सप्लीमेंट आपको प्रिस्क्राइब करता हूं, तो आपको ये लगता है कि हम इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट डिपेंडेंट हो जाएंगे, हमें इसके अलावा कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, आप समझें इस बात को कि आपकी जो बॉडी है वो बिना एक्सरसाइज के फिट कैसे रहेगी। हम आपको सपोर्ट करने के लिए बहुत सारे जो बेहतर हमारे एक्सपीरियंसेस हैं वो आपके साथ साझा करते हैं। जैसे मैंने आपके साथ आज ओजीवा प्लांट बेस्ड हर्बोन्स का आपके साथ एक्सपीरियंस साझा किया।
अगर आप ऑयलिंग करते हैं अपने जॉइंट्स पे तो रेगुलर उसको भी रखें ताकि आपकी हड्डियों को आप मजबूत कर सकें। OZiva एक ऐसा ब्रांड है जो मैं हमेशा कहता हूं कि अगर प्लांट बेस्ड अगर मुझे हिंदुस्तान में कुछ खरीदना है, चाहे वो कोलेजन पाउडर हो, चाहे वो इम्यूनिटी बिल्डर हो, या वो हो मेरा OZiva का हरबोन्स या हर बैलेंस या ओमेगा मल्टीपल, कुछ भी हो, मैं डेफिनेटली अगर मुझे प्लांट बेस्ड चीजों पर जाना है तो मैं OZiva पर ही आपको लेकर के जाऊंगा। और दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो एक लाइक का बटन जरूर दबाएं। और अगर आप तीस साल के हैं या उससे ऊपर हैं और एक आप महिला हैं तो डेफिनेटली आपको OZiva का HerBones अपने रूटीन में जरूर शामिल करना चाहिए। जब आप इसे रूटीन में शामिल करेंगे तो एक से दो महीने में ही आपको अपनी हड्डियों के अंदर जो समस्याएं थी वो ठीक होती हुई मिलेंगी। और आप प्लीज अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। आपके इसी वादे के साथ कि आप अपने चेहरे पर मुस्कुराहट को बरकरार रखेंगे और इस चैनल को अपना प्यार देते रहेंगे, इसी आशा के साथ आपसे अलविदा लेता आपका knowledge friend doctor Manoj. Thank you so much, bye bye, love you all.